दोस्तों, आज मैं आपको एक बहुत ही पावरफुल चीज के बारे में बताने वाला हूं, जिसके इस्तेमाल से आंखों से related problem, heart problem, bad cholesterol, skin में समस्या, कमजोर हड्डियां, ब्लड प्रेशर की समस्या हो तो ठीक हो जाएगी। साथ ही जिस चीज के बारे में आपको बताने जा रहा हूं उसका सेवन अगर आप एक ग्राम रोजाना करते हैं ना, तो आपका शरीर की और भी पचास तरह के अलग अलग बीमारियों से आपको बचा के रखेगा। दोस्तों, वो चीज है ओमेगा 3 फैटी एसिड। जी हाँ, आपने कहीं ना कहीं तो इसके बारे में जरूर सुना होगा। आज हम जानेंगे ओमेगा 3 फैटी एसिड क्या है, आप इसे कैसे ले सकते हैं और इसके क्या-क्या फायदे हैं। पहले जान लेते हैं omega 3 fatty acid health benefit के बारे में। सबसे पहले हमारे ये हार्ट यानी हृदय और कोलेस्ट्रॉल में इसका अच्छा रोल होता है। अगर आप किसी हार्ट से रिलेटेड परेशानी से गुजर रहे हैं, आपका कोलेस्ट्रॉल बढ़ा हुआ है, ब्लड प्रेशर के पेशेंट हैं या फिर आपको हार्ट स्ट्रोक आ चुका है, तो आपको ओमेगा 3 फैटी एसिड का इस्तेमाल जरूर करना चाहिए, क्योंकि आपके शरीर में जो खराब कोलेस्ट्रॉल होता है ना, उसको कम करता है। साथ ही जो अच्छा कोलेस्ट्रॉल होता है, गुड कोलेस्ट्रॉल होता है, जिसे एच डी एल कहते हैं, ये उसे शरीर में बढ़ाता है। साथ ही यह ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करने में और आपके शरीर में ब्लड क्लॉट न बनने देने में मदद करता है। अगर आपको हार्ट से रिलेटेड कोई भी परेशानी है तो आप ओमेगा 3 फैटी एसिड का सेवन स्टार्ट करते हैं, आपके शरीर के लिए बहुत ही फायदेमंद होगा। दोस्तों, ओमेगा 3 फैटी एसिड हमारे हड्डियों और ज्वाइंट के लिए भी बहुत अच्छा है। आप इसे अपने डाइट के अंदर ले लीजिए। ये हड्डियों के अंदर कैल्शियम की कमी ऑब्जर्व करवाएगा, यानी कि सोखने का काम करेगा। कैल्शियम की कमी कभी भी नहीं होने देगा। उम्र बढ़ने के साथ साथ आपकी हड्डियों के हेल्थ में कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। उसमें ऑस्टियोपोरोसिस होने का खतरा यानी कि हड्डियों का खोखला होना या कमजोर होने की समस्या नहीं आएगी। इसके साथ साथ ये हमारे हड्डियों और ज्वाइंट्स को स्मूथ बनाएगा, उनमें इन्फ्लामेशन को दूर कर देगा। ये एंटीऑक्सीडेंट प्रॉपर्टी से भरा हुआ है, तो उसकी वजह से अर्थराइटिस जैसी समस्या, गाउट जैसी प्रॉब्लम से भी हम बचे रहते हैं। इसे लेते रहने से ज्वाइंट पेन की प्रॉब्लम भी कम हो जाती है। अगर आप अर्थराइटिस या फिर ऑस्टियोआर्थराइटिस ऐसी किसी भी एंटी इंफ्लेमेटरी बीमारी से पीड़ित हैं तो आप रोजाना ओमेगा 3 फैटी एसिड का प्रयोग कर सकते हैं। इनमें एंटी इंफ्लेमेटरी प्रॉपर्टीज काफ़ी मात्रा में होती है, जैसे मैंने बताया, तो शरीर में किसी भी जगह अगर सूजन है या फिर जलन है तो उसको कम करने में आपकी बहुत मदद करेगा, दर्द से आपको आराम दिलाता है। इसके अलावा अगले फायदे की बात करें तो अगर आपकी आंखों की रोशनी कमजोर है, कम दिखाई देती है, तो भी आप ओमेगा 3 का इस्तेमाल कर सकते हैं। स्पेशली इसमें जो डी एच ए पाया जाता है वो हमारे रेटिना के स्ट्रक्चरल कंपोनेंट है, जो इन्हेंस करने में मदद करता है। अगर आपकी आंखों की रोशनी कमजोर है तो आप रेगुलर ओमेगा 3 का प्रयोग कर सकते हैं। ये आपकी आंखों के हेल्थ में बहुत फायदेमंद साबित होगा। यही नहीं दोस्तों, ओमेगा 3 फैटी एसिड त्वचा को हेल्दी बनाता है, स्मूथ बनाता है, त्वचा को हाइड्रेट रखता है। इसके साथ साथ अगर आपको दोस्तों स्किन में सोराइसिस यानी कि खारिश होना, इचिंग होने की समस्या है ना, तब भी ये ओमेगा 3 फैटी एसिड बहुत बढ़िया है। ये हमारे बालों की ग्रोथ को बढ़ाने का काम करता है, बालों को हेल्दी रखता है, बालों के ओवरऑल हेल्थ के लिए बहुत ही अच्छा है। आपने कई वीडियो में कहते सुना होगा कि अलसी का जेल बनाकर बालों में लगाना चाहिए। अलसी को बालों में लगाने से काफ़ी फायदा होता है। दोस्तों, अलसी में काफ़ी अच्छी मात्रा में ओमेगा 3 फैटी एसिड होता है, लेकिन लगाने के साथ साथ इसे खाना भी और अच्छा है।
अगर बालों के लिए प्रयोग करना चाहते हैं तो क्या कीजिए, एक से डेढ़ गिलास पानी में एक से डेढ़ चम्मच अलसी के बीजों को रात भर भिगो कर रख दीजिए और सुबह पानी सहित अलसी को गर्म कर लीजिए। आप देखेंगे कि जेल जैसा पदार्थ बन जाएगा। जब ये जेल जैसा बनने लगे तो आप छान लीजिए और बचे हुए जेल को आप अपने बालों पर लगाइए। इसके अलावा अगले फायदे की बात की जाए तो ये ब्रेन यानी दिमाग के लिए बहुत फायदेमंद होता है। जो प्रेग्नेंट महिलाएं हैं वो अगर ओमेगा 3 फैटी एसिड का इस्तेमाल करती हैं तो उसमें जो डीएचए पाया जाता है वो ब्रेन के लिए, खासकर आपके होने वाले बच्चे के ब्रेन डेवलपमेंट के लिए बहुत ही अच्छा होता है। बोलने की, समझने की जो क्षमता होती है वो दूसरे बच्चों की अपेक्षा कई गुना बढ़ जाती है। तो अगर आप चाहते हैं कि आपका बच्चा दूसरे बच्चों की अपेक्षा ज़्यादा समझदार और माइंडली स्ट्रांग हो तो आप प्रेगनेंसी के दौरान या फिर इससे पहले से ओमेगा 3 फैटी एसिड का इस्तेमाल करना शुरू कर दें। इसके अलावा दोस्तों हमारे शरीर के अंदर जो नसें होती हैं उनको भी ये लचीला करता है, नरम करता है। उम्र के साथ साथ नसों में जो शक्ति आ जाती है उनको भी ये ठीक करता है। इसके अलावा जिनको वेरिकोज वेन्स की समस्या हो गई है, नसों के वाल्व कमजोर हो गए हैं, तो कमजोर नसों की ये रिपेयर करने का काम करता है। ओमेगा 3 नर्व सिस्टम के लिए भी बहुत ही कमाल का काम करता है। अगर नर्व से रिलेटेड कोई बीमारी हो तो ओमेगा 3 लेना शुरू कर सकते हैं। तो दोस्तों ये तो हो गए ओमेगा 3 फैटी एसिड के बेहतरीन फायदे। दोस्तों ओमेगा 3 फैटी एसिड नॉनवेज के खानों में बहुत अधिक पाई जाती है और जो प्योर वेजिटेरियन है वे लोग क्या करें, तो मैं आपको बताऊंगा कि प्योर वेज वाले लोग कैसे ओमेगा 3 फैटी एसिड की कमी को पूरा कर सकते हैं। देखिए ओमेगा 3 फैटी एसिड अखरोट में भरपूर पाया जाता है, अलसी में भरपूर पाया जाता है, चिया सीड्स में काफी मात्रा में पाया जाता है। इन तीनों चीजों का आप सेवन कर सकते हैं। आप क्या करें, इस गर्मी के मौसम में डेढ़ से दो चम्मच अलसी का बीज लीजिए और थोड़े से पानी में रात भर भिगो को छोड़ दीजिए। पूरी रात भिगो देने से इसके अंदर की जो गर्मी होती है वो शांत हो जाती है, यानी गर्म प्रकृति वाले लोग भी भीगे हुए अलसी का सेवन कर सकते हैं। सुबह आपको क्या करना है, अलसी को पानी से अलग कर लेना है और अलसी के बीजों को थोड़े से मिश्री के साथ चबा चबा कर खा लेना है। अगर आप डायबिटिक हैं तो यहाँ पर मिश्री का इस्तेमाल ना करें और बचे हुए पानी को भी पी लेना है। इस तरह अलसी का सेवन गर्मी के मौसम में भी कर सकते हैं। अगर आप अखरोट का सेवन करना चाहते हैं तो दो अखरोट को रात को पानी में भिगोकर सुबह भीगे हुए अखरोट को खा लीजिए। ये भी ओमेगा 3 का अच्छा सोर्स होता है। इसके अलावा इस गर्मी के मौसम में चिया सीड्स का सेवन कर सकते हैं। चिया सीड्स के अंदर ओमेगा 3 फैटी एसिड अलसी से भी ज्यादा होता है। आप इसका सेवन कीजिए। आप एक चम्मच चिया सीड्स को एक गिलास पानी में लगभग 20 से 25 मिनट के लिए भिगो कर रख दीजिए। भिगने के बाद इन बीजों को आप स्मूदी में डालकर, आप ठंडे दूध में डालकर, लस्सी में डालकर, दूध या फिर दही में डालकर खा सकते हैं। इसके अलावा एक बहुत ही बढ़िया तरीका बताता हूं जिससे पूरे परिवार के शरीर में ओमेगा 3 की कमी कभी भी नहीं होगी। जब भी आप सुबह रोटी बनाते होंगे ना, हमारे हर घर में तो सुबह रोटी बनती ही है, तो आप क्या कीजिए, आटा गूंथने से पहले उस आटे में अलसी के पाउडर को मिला दीजिए। अलसी का सबसे पहले पाउडर बनाकर किसी जार में स्टोर करके रख लीजिए। ध्यान रखिएगा कि अलसी का पाउडर भी आपको ज़्यादा दिनों तक के लिए नहीं रखना है, आप 7 से 8 दिनों के लिए पाउडर बनाकर रख सकते हैं, वो भी एयर टाइट कंटेनर में आपको रखना होगा।
रोजाना जब भी आप रोटी बनाने के लिए आटा गूंथेंगे, आप अगर चार लोगों के लिए आटा गूंथ रहे हैं तो उसमें लगभग दो से तीन चम्मच के बराबर अलसी के पाउडर को ऐड कर दीजिए और आटा गूंथ कर उसकी रोटियां बनाकर खाइए। इससे शरीर में ओमेगा 3 की कमी कभी भी नहीं होगी। इसके अलावा राजमा, सोयाबीन ऑयल, दूध और दूध से बनी चीज़ों में भी ओमेगा 3 फैटी एसिड पाया जाता है, तो इन्हें भी डाइट में शामिल करके ओमेगा 3 फैटी एसिड की कमी से आप बच सकते हैं। उम्मीद है आपको ये वीडियो, ये जानकारी अच्छी लगी होगी, फायदेमंद लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे शेयर कीजिएगा और जाते जाते जरूर इस वीडियो को लाइक करते हुए जाइए। धन्यवाद।